अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे chicken white korma. Chicken white korma traditional red कोरमे का सफ़ेद वर्जन है, लेकिन बहुत ही माइल्ड मसालों से बनता है और बहुत खुशबूदार बनता है। चिकन वाइट कोरमा एक शाही डिश है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनती है और बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए।
सबसे पहले हम एक किलोग्राम चिकन लेंगे और इसमें कुछ मसाले शामिल कर देंगे। एक टीस्पून भर के नमक डाल देंगे या फिर आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। दो टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। साथ में हम डालेंगे इसमें सफ़ेद दखनी मिर्च, ये काली मिर्च की तरह होती है लेकिन सफ़ेद होती है। अगर आपके पास नहीं है तो काली मिर्च को कूट कर यूज़ करिएगा, लेकिन उसका पाउडर यूज़ नहीं कीजिएगा वरना फिर ग्रेवी काली हो जाएगी। अब इसमें एक कप दही डाल देंगे और बस सारे Ingredients को अच्छी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पर चिकन हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हमें इसको मैरिनेशन के लिए रख देना है। तो बस 10-15 मिनट के लिए मैरिनेट कर लेंगे या फिर आप ज़्यादा टाइम के लिए भी कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम के लिए कर रहे हैं तो फिर फ्रिज में रख दीजिएगा। जैसा कि हम सब जानते हैं गर्मियाँ आ गई हैं और गर्मी में हमारी स्किन डिहाइड्रेट हो जाती है, इसलिए अपनी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग रखना बहुत ज़रूरी होता है। जिसके लिए मैं यूज़ करती हूँ रानिया की आई क्रीम। ये डार्क सर्कल्स को कम करता है और बनाता है हमारी स्किन को और भी ज़्यादा खूबसूरत। फिर रात को सोने से पहले मैं यूज़ करती हूँ रानिया के टोनर, जिसमें कि है रोज़ एसेंस। फिर मैं लगाती हूँ रानिया का गोल्डन स्किन एलिक्सर, जो कि स्किन की 12 लेयर्स तक जाता है और उसको रिपेयर करता है। Rania 100% halal skin care brand है, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी हलाल लैब मलेशिया में बनकर तैयार होती है। सभी प्रोडक्ट्स vegetarian हैं, alcohol free हैं और dermatologically tested हैं। Rania youth skin care range 24K gold और विटामिन सी से मिलकर बनी होती है। ये एकदम सेफ है और 100% हलाल सर्टिफाइड है मलेशिया और इंडिया में। मुझे पूरा भरोसा है रानिया स्किन केयर पर और ये ज़बरदस्त एक गिफ्टिंग आइडिया भी है। आप इसको एज अ गिफ्ट अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को भी दे सकते हैं। ग्रेट डील्स पर सभी प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं और 50% डिस्काउंट तक आपको Amazon, Flipkart और Myntra पर मिल जाएंगे। ख़रीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए।
अब हम एक वैसल ले लेंगे जिसमें हमें कोरमा बनाना है। थ्री बाय फोर कप इसमें तेल गरम कर लेंगे। अब इसमें दो प्याज डाल देंगे जो कि तकरीबन वन एंड हाफ कप है। और बस यहाँ पर हमें मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए प्याज को फ्राई करना है। बस सॉफ्ट कर लेंगे प्याज को, इसका रंग नहीं बदलेंगे। बस थोड़ा सा प्याज को बुझा लेंगे क्योंकि वाइट कोरमा बना रहे हैं तो रंग बदल देंगे तो फिर कोरमे का रंग भी बदल जाएगा। तो बस प्याज सॉफ्ट हो गई है, इसको हम निकाल लेंगे। इसका हमें बाद में पेस्ट बना लेना है। अब ये जो तेल है इसमें कुछ साबुत गरम मसाले डाल देंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, चार पाँच छोटी इलायची और चार पाँच लौंग, और साथ में दो तेज़ पत्ते भी डाल देंगे और हल्का सा इन साबुत मसालों को क्रैकल कर लेंगे। खुशबू रिलीज़ हो जाएगी इससे तेल में। अब जो चिकन मैरिनेट किया है वो हमें इसके अंदर शामिल कर देना है और गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई करके इसको हमें भून लेना है।
तो आठ से दस मिनट के लिए इसको भून लेंगे, जिससे कि जो अदरक लहसुन वगैरह है उसकी जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। जब तक चिकन भुन रहा है हमें एक पेस्ट तैयार कर लेना है, कौरमे का मसाला तैयार करेंगे। तो मिक्सी के जार में हमें पाँच से छः हरी मिर्च डालनी है, क्योंकि हम लाल मिर्च का इस्तेमाल इसमें नहीं करेंगे तो जो भी स्पाइसीनेस है वो हमें हरी मिर्च, काली मिर्च या फिर सफ़ेद दखनी मिर्च से ही मेंटेन करनी है। साथ में दस बारह इसमें भीगे हुए काजू भी डाल देंगे। काजू को मैंने आधे एक घंटे के लिए भिगो दिया था। एक टेबल स्पून सूखे हुए नारियल का पाउडर भी इसमें डाल देंगे, बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे कौरमे में। और दो टीस्पून डाल देंगे खसखस, लेकिन अगर आपको खसखस नहीं मिल रही है, आपके पास नहीं है, तो बिना खसखस के भी आप इसको बना सकते हैं। और ताकि कौरमे में एक बेहतरीन सी खुशबू आए तो कुछ ख़ास इसमें मसाले जाएंगे, जिसमें कि एक चौथाई टुकड़ा जायफल का है, एक जावित्री है, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा है, एक टीस्पून काली मिर्च है और चार छोटी इलायची हैं। तो इन साबुत मसालों को भी हमें मिक्सी में डाल देना है और एक चौथाई कप के करीब पानी डाल देंगे, या फिर जितनी ज़रूरत पड़े आपको उतना डाल लीजिएगा, और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो ये खुशबूदार कौरमा मसाला हमारा तैयार हो गया है। तो इस जार को खाली कर देंगे। इसी में हमें प्याज भी पेस्ट लेनी है, तो जो प्याज हमने सॉफ्ट करके रखी हुई थी वो हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर या बग़ैर पानी डाले जैसे भी आप बना पाएँ इसका पेस्ट बना लीजिएगा। तो ये देखिए इसका भी मैंने एकदम फाइन पेस्ट बना लिया है। तो दोनों पेस्ट तैयार हो गए। इधर आठ से दस मिनट के लिए हमने चिकन को भी भून लिया था, तो चिकन की स्मेल और जो अदरक लहसुन वगैरह उसकी स्मेल भी ख़त्म हो चुकी है। अब हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया था वो हमें इसमें डाल देना है और इसके साथ भी हमें चिकन को थोड़ा सा भून लेना है। तो चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसको भून लेना है और जब चार पाँच मिनट ये भून जाए तो हमने जो कौरमे का एक ख़ास मसाला बनाया है खुशबूदार, वो भी इसमें डाल देना है। ये बहुत ही खुशबूदार मसाला है, बहुत ही टेस्ट इन्हेंस हो जाता है इससे कौरमे का। असल टेस्ट इसी मसाले से आता है कौरमे का। अब गैस की फ्लेम को हाई करके इसको भून लेते हैं। तब तक भून लेंगे जब तक जो तेल है ना वो इसमें से अलग नहीं होने लगता है। अब क्योंकि हमने ग्रेवी में ड्राई फ्रूट्स डाले हुए हैं, काजू वगैरह, तो उससे जो तेल होता है वो सरफेस पे आना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो जब कभी आपके साथ ऐसा हो तो जब आपका मसाला भुन जाए तो लास्ट में इसमें एक दो चम्मच देसी घी या फिर बटर डाल दीजिए, जिससे कि जो तेल होता है ना वो आसानी से अलग होने लगता है। अब मैंने इसमें आधा कप के करीब पानी भी डाल दिया है। मिक्सी के जार को मैंने खंगाल लिया था, इसलिए वो पानी आपको थोड़ा सा वाइट दिख रहा होगा, क्योंकि मिक्सी के जार में आपका काफ़ी पेस्ट लगा रह जाएगा, तो उसी को खंगाल लीजिएगा। अब हमें इसको गला लेना है, तो चिकन गला लेंगे। काफ़ी हद तक ये गल चुका है क्योंकि हमने काफ़ी देर इसको भून लिया है। अब हमें गैस की फ्लेम को धीमा करके पंद्रह से बीस मिनट इसको और गला लेना है, या फिर जितनी देर में आपका चिकन अच्छे से टेंडर हो जाता हो तब तक आप इसको गला लीजिएगा। गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखिएगा। तो यहाँ पर तकरीबन पंद्रह मिनट मैंने इसको धीमे आंच पर पकाया था और यहाँ पर हमारा कौरमा बनकर तैयार है, लेकिन जो तेल है वो ठीक से सरफेस पर नहीं आ रहा है। इसके लिए आपको क्या करना है, अब गैस बंद कर देनी है और इसको ढक कर छोड़ देना है पंद्रह बीस मिनट के लिए। तो जब आप इसको छोड़ देते हैं ना तो तेल खुद ब खुद ऊपर आने लगता है। ये देखिए इस तरह से तेल आपका ऊपर आ जाएगा और बहुत ही ज़बरदस्त आपका एकदम खुशबूदार चिकन वाइट कौरमा बनकर तैयार हो जाएगा। इस टाइम मैंने इसमें एक टीस्पून केवड़ा वाटर भी डाला था, तो आप भी डाल लीजिएगा, खुशबू अच्छी आती है, लेकिन शायद वो शूट नहीं हुआ है। हरा धनिया और हरी मिर्च मैंने डाल दी है और बस खूब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन हमारा चिकन वाइट कोरमा बनकर तैयार हुआ है। देखने में जितना टेम्पटिंग है, खाने में इससे कहीं ज़्यादा अच्छा है। बस आप ये कह सकते हैं कि आप इसको खाएंगे तो आपका पेट तो भर जाएगा, लेकिन आपका दिल नहीं भरेगा, नीयत नहीं भरेगी। बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होता है। तो ख़ुद खाएं, अपनी फैमिली मेम्बर्स को खिलाएं, अपने मेहमानों को खिलाएं और हर किसी का दिल जीतें। और इसको एक रॉयल टच देने के लिए मैंने भीगे हुए बादाम ले लिए थे, जिसका छिलका उतार कर मैं इस तरह से गार्निश कर रही हूँ। देखने में ये प्रेजेंटेबल भी लगते हैं और टेस्ट भी अच्छा आता है। और हरी मिर्च डाल देंगे और बस हमारा बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पर चिकन वाइट कोरमा बनकर तैयार है। ये देखने में जितना अच्छा है उतना ही टेस्टी है खाने में। बस आप एक बार बनाएंगे ना तभी जान पाएंगे ये कितना टेस्टी बनता है। आप इसको नान के साथ सर्व करें, बटर नान या फिर कुलचा के साथ सर्व करें, और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। और या फिर रोटी चपाती से भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो बस रेसिपी ट्राई करें और अपनी फीडबैक्स भी मुझको ज़रूर दें। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।